गुट मूरिंग स्टूड़न्स, पिछले विडियो में हमने देखा था कि लेखक को किस तर कैसी परिस्तिती में सी जिवन में सी गुजरना पड़ा उनकी पतनी शामानी किस तरह उनका साथ दिया, वो बिमारी और से किस तरह जीवन में लड़े और अपनी इस बिमारी से किस तरह बहार निकले और अपनी बिमारी से बहार निकले तब उनकी पतनी बिमार हो गई और ऐसी बिमार होई कि वो कभी फिर अच्छी नहीं होई और हमेशा हमेशा के लिए उनकी जीवन से चली गई तो इसका नाम मेरी बिमारी शामा ने देखक बिमार थे देखक बिमार के बाद उनकी पत्नी ने उनकी इस तरह सिवा की अपनी बिमारी को दबाया फिर उन्हों ने जब वो पूरी तरह स्वस्त हुए उस दिन उनकी पत्नी ने उनकी पत्नी बीमार हो गई और फिर कभी वो नहीं स्वस्त हो पाई और उनकी जीवन से चली गई इसलिए उन्हों ने इस कहानी का सुष्षब लिया है कि मेरी बिमारी शामा ने ली तो अपनी पत्नी उने का फर्ज किस तरह उनकी पत्नी ने जीवन के अंतिन सांस तक निवाया उसकी बात यहां पर किये वो कैसी परिस्तिती से उजर रहे थे उनका सामाजी को व्यभार किस ऐसकर चल रहा था आर्थिक परिस्तितियाक एसकी कितनी मुश्किल थी इस सारी बाते उन्होंने इस कहानी में हमें बताए है तो लेखर को थोला सा भी बुखार होता था तो वह कभी भी इस बुखार को Semilisit M. तो और भी काम किया करते यह वह कहते थे कि ऐसी बीमारी में तो मुझे और भी लिखने की प्रेणा मिलती हैं। मेरे वीचार और भी तेज वोकर उठते हैं। और उन्होंने कभी भी सर्दी, बुखार, खांसी, सिर्दर्द जैसी बिमारियों को कभी भी उन्होंने देखा नहीं है मतलब उनके जीवन में जब भी ऐसी कोई बिमारी होती थी तो वह उसे दुलार कर कभी भी बैठे नहीं रहते थे बलकि और भी काम करते थे, इस तरह उन्होंने एक कहावत सित्त की थी कि काम के पीछे बुखार बागे, तो जब भी वह बुखार आता था तो और भी ज्यादा काम करने के लिए वह उत्साहित होते थे यहां तक हमने देखा था, आज हम आगे देखेंगे कि यह बुखार मामूली न था, इसका संबन उस तुफान से था, जो पिछले नौ महिनों से मुझे जगजो रहा था, याने कि नौ महिनों से उन्हें बुखार चड़ता उतरता रहता था कभी उतरता, कभी चड़ता, तो कभी ज्यादा कमजोरी मैसूस होते थी, तो इस तरह इस बुखार को उनके जीवन में आए भी नौ महिने हो गई, और जो सांथ होने से पुर्व सबसे अधिक विद्वन्सक जटका मुझे को दे गया था, जिस तरह कोई भी परिसेती हो, उ उसके बार जो बड़ा जटका लगता है, उसी तरह उस मुखार ने भी उनके जीवन में सांथ होने से पहले उन्हें बड़ा जटका दे दिया, स्कूल बंद था, उस समय वह स्कूल बंद था, तुशन पर जाना था, वह तुशन करवाते थे तो तुशन पर जाते थे, उनकी आमगनी की मुझे जरूरत थे, क्योंकि तुशन पर नहीं जाते तो गर का व्यवाहर कैसे चले, पुरे घर की जिम्मेदारी उनकी पर थे, इसलिए गर के परिवार का गुजारा करने के लिए उन्हें यह कारिया करना था, इसलिए वह तुशन बुखार होने के बावजुद, स्वस्तन होने के से नहीं होती थी और कर्ज सीर पर चड़े थे दुसरों से जब भी जरूरत हुई तक पैसे दिये थे तो उसका कर्ज भी सीर पर था इसलिए बुखार दस दिन चला 20 दिन चला महिने पर चला दो महिने चला जुलाई आ गए इस ऐसा करते करते बुखार को बुखार एक दिन दस दिन महिने पर दो महिने तक एसे करते करते जुड़ाई आ गई आने कि फिर से स्कूल शुरू होने का बक्त हो गया समय आ गया अब बुखार के साथ टूशन पर भी टूशन पर ही जाना न होता दिन पर स्कूल में बढ़ाना भी पड़ता पहले तो बुखार था तो बुखार के साथ साथ वह थोड़ा समय निकालके या थोड़ा समय के लिए स्वस्तवों का टूशन करवाने जाते थे लेकिन अब तो टूशन की जिम्मेदारी फिर स्कूल की भी जिम्मेदारी स्कूल में भी पढ़ाना पड़ता था इसलिए उनकी सरिड को जरासा भी आराम नहीं मिलता था इसलिए अब तो स्कूल में भी पढ़ाना पढ़ता था बुखार का नमूना वही मतलachen बुखार में कोई बदलाव नहीं जैसा चुटियों में आता था उतरता था चड़ता था वैसे ही अबी भी उसका क्रम चल रहा था बुखार का नमुना वही सुब बिल्कुल नहीं शाम को 101-102 के बीच सुब बिल्कुल बुखार नहो और शाम को 101-102 इगरी तक उनका बुखार चड़ जादा था कमजोरी दिन दिन बढ़ती गुई कभी कभी दीमी खांसी कमजोरी बढ़ती गई फिर दिमे दिमी खांसी शुरू हो गई दवा सवकिया दवा बाटो एक हुमियोपेथिक कर रहा था हुमियोपेथिक दवा बाटो याने की दवा बाटने वाला एक हुमियोपेथिक दवा बाट रहा था कभी कभी सोचता क्या मुझे तपेदीख हो गया है तो हो गया है तो एलोपेथी का इलाज तो अपने बुते से बाहर है एलोपेथी का इलाज करवाना अंग्रेजी पत्तती का इलाज करवाना तो उनके लिए उनकी बुते के बाहर मतलब शक्ती से बाहर है क्योंकि उनकी आमदनी बहुत कम थी और एलोपेथी के इलाज में ज्यादा खर्च होता था इसलिए उन्हें यह इलाज करवाना उनके लिए नामुम्किन था गुत्यक के बाहर था क्या उस समय मेरी जीवा पर सरस्वर्थी बैठी थी जब मैंने कहा था कि शामा का बुखार मैं लेने जा रहा हूँ जब उनकी पत्मी पहले से ही बिमार थी तो उन्होंने एक दिन कहा था कि तुम्हारी बिमारी मुझे लग जाए तो देखा को कहते हैं कि क्या उस समय मेरे जीवा पर याने की जीव पर सरस्वती बेट कई थी क्या कि मैंने शामा को कहा कि तुम्हारा बुखार तुम्हारी बिमारी मुझे लग जाए तो ऐसा ही हुआ तो कहा था कि शामा का उापो बुखार में लेने जा रहा हुआ बैठी ओ तो कितना अच्छा है क्या मैं बिमार वह इसलिए शामा स्वस्त हैं क्योंकि अभी स्वस्त होने का दिखावा कर रहे वह स्वस्त तो नहीं हुए थी पर अपने पती की चिन्टा कम करने के लिए क्योंकि पत्नी का स्वास्त भी अच्छा नहीं है और पत्नी का स्वास्त भी अच्छा नहीं होगा तो पत्नी को उसकी ज्यादा फिकर होगी और जिससे वह कभी भी स्वास्त नहीं हो पाएंगे चिंता के कारण इसलिए शामा स्वस्त उनेका दिखावा कर रही थी, तो लेखक सोच रहे थे कि यदि अभी मुझे शामा ठीक दिख रही है, तो क्या मैंने जो कहा था, तो वो सच हो गया, यदि सच हो गया है तो अच्छा है कि मैं चाहे कितना ही अस्वस्त रहूं पर शामा तो स्वस्त है ऐसा सोच कर वह मन ही मन ऐसा मानने लगे कि यद सचाही हुक शामा सवस्त है और मैं बिमार हूँ यदि ऐसा हुआ तो मुझे कोई दिखत नहीं है। मैंने कहा था कि शामा का बुखार में लेने जा रहा हूँ। बैठी हो तो कितना अच्छा है क्या मैं बिमार हूँ? तबियेट ठीक नहीं है तो वह स्वस्त दीख रहे हैं तो वह मन ही मन सोच रहे है कि क्या मुझे वह दिखाने का प्रयास करती है कि मैं ठीक हूँ वास्ताव में ठीक नहीं है फिर भी वर्षो से इन महिनों में ज़़ मुक्ती नहीं जानी थी लेके बुखार से उसे एक पल के लिए भी मुक्ती नहीं मिली थी पिछले छो वर्षो से तो आज भा इतनी स्वस्थ कैसे दीख रहिये उनके मन में भी एक प्रशण उपता है फिर पर शामा को मेरी बिमारी बितर ही बितर खाये जा रहे थी शामा को मनी मन अपनी पती की बिमारी की चिंता लगी रहते थी उसने अपने इच्छा बल से जैसे अपने को स्वस्त कर लिया था इच्छा बन से, मनुष्य चाहे कितना भी कमजोर हो लेकिन उसका इच्छा बन मजबुत हो यानि कि मानसिक रूप से वह स्वस्त हो, मानसिक रूप से तो वह सारे दिक कमजोरी उसके आगे कुछ नहीं कर पाती तो वो मन ही मन इच्छा बल से जैसे अपने को स्वस्त कर लिया था कि वो भी कही मेरी चिंता न बन जाए उसकी विमारी मेरे चिंता न बन जाए इसलिए उसने अपने आपको स्वस्त मन से स्वस्त मन द्रड बना कर दिया था मेरी चिंता न बन जाए उसके अतिरिक तो मेरी बिमारी का शायद किसी को पता भी न था गर में भाई भाई था माता पिता थी लेकिन उनकी बिमारी के बारे में उनकी पत्नी के अलावा किसी को पता नहीं था क्योंकि सारे काम तो में सामान्य रुप से किये जाता था जो बुखार होने के बावजुद भी अपना सारा कारिय वह अच्छे से कर रहे थे गर्मी में तो सबी थोड़े बहुत दुबले हो जाते हैं गर्मी के कारण हम अच्छी तरह से खाने पाते और इसके कारण हमारे सरीर में थोड़ा सा बदला होता है तो मेरा सरीर जो दुबला पतला हुआ था तो गर्मी के कारण दुबला हुआ है ऐसा सब मानते थे लेकिन क्यों ऐसा हुआ था वतो मैं और मेरी पत्नी ही जानते थे तिरिक्त मेरी बिमारी का शायद किसी को पता भी नहीं था क्योंकि सारे काम तो मैं सामने रुख से किये जाता था गर्मी में तो सभी थोड़े बहुत दुर्बल दुबले हो जाते हैं एक दिन उसने मुझसे कहा कि मैं डॉक्टर बीके मुखरजी से अपनी परिक्षा कराओ मतलब अपनी जाच कराओ कि एतने महिनों से यह मुखा रहता है तो अखिर है क्या मैंने टाल मटुल की ले जाने से इनकार करने के लिए बहाने बनाए मैंने टाल मटुल की तो उसने प्रमास्त्र छोड़ दिया ब्रह्मास्त्र ऐसा बाण जो एक बाल तो दुने से छुटने के बाद वो वापस नहीं आता तो उसने शब्द रुपी ऐसा बाण चूर दिया कि मैं जब तक अपने को डॉक्टर को न दिखलाओं वो खाना नहीं खाएगी उसने ब्रह्मास्त्र चूर दिया याने कि उसने अपने पती को कहा कि आप जब तक डॉक्टर को नहीं दिखाते तब तक मैं खाना नहीं खाऊगी ब्रह्मास्त्र तो मानना ही था अब पत्ने ने खाने से इंकार कर दिया तो पत्ने की बाद तो मानने ही थी डॉक्टर मुखर जी को बैथा कि मुझे पर क्षय का आक्रमन हुआ है क्षय लोग मुझे हुआ है डॉक्टर मुखर जी को लगा कि मुझे क्षय का क्षय की मिमारी है आक्रमन हुआ है नुस्खा उन्होंने लिख दिया और कुछ दिन चिंता मुक्त होकर पुरी तरह आराम करने को कहा जो कुछ भी करना था जो दवया खाने थी वो सब कुछ उन्होंने मुझे बता दिया और फिर सारीरिक आराम करने के लिए भी उन्होंने मुझे सला दिन और चिंता से मुक्त होकर सारेरी के रुप से आपको आराम करना है ऐसा उन्होंने कह दिया नुसका मुझे मौद का परवाना लगा मौद का परवाना याने कि उन्होंने जो कुछ भी कहा था वह लेखक नहीं करते यदि करते तो कर्च लाना भी मुश्किल क्योंकि दवाया लाने के लिए उनके पास पैसे नहीं थे माथे पर दूसरों का कर्ज भी था तो वो भी चुकाना था हर मैने अपने किस्तों में बाटा हुआ जितने भी रूपिय दूसरों को देने थे वो भी खटे करने थे तो यह सब आराम करने की जो बाते थी उनके लिए मुंकिन नहीं थी इसलिए वो कहते हैं कि नुस्खा मेरे लिए मोद का परवाना था क्या मेरी बीदा का समय आ गया है अब मैं इस दुनिया को छोड़ कर चला जाओंगा उन्हें लगा कि डॉक्टर ने मुझे इसा कुछ करने के लिए कहा तो क्या मेरा रुख इतना ज्यादा बढ़ गया है कि अब मैं इस दुनिया को छोड़कर चला जब गया गया इतने दिनों के लिए मैं इस दुनिया में आया था इतने दिनों के लिए ही में यहाँ पर आया था, इतने इतना ही गाने, गुलगुनाने, केवल इतना ही स्रम संगर्ष करने के लिए में इस दुनिया में आया था, इतने दुख संकर उठाने के लिए आया था, उनके मन में हजारों सवाल पैड़ा हो गए, जब डॉक्टर मुक अब इतना ही काम करने के लिए सुनिया में आय था इतना ही संगर्श करना था इतने ही दुख जिलने थे स्वागत के दुख उठाने स्वागत के साथ बीदा होती देखी तैयारी बंद लगी होने खुलते ही मेरी जीवन मदुशाला अभी तो मेरी जीवन की शुरुआत होई है मेरे जीवन की रंगिन पड़ों की शुरुआत होई है और कितने में बंद होने लगी मेरी जीवन की मदुशाला मदूर स्वपनों रुपी पाटशाला अभी बंद होने लोगी याना कि जीवन में अपनी पत्नी के साथ अपने परिवार जनों के साथ उन्हें जितना भी समय वक्त बिताना था और जितनी कुशिया अपने परिवार जनों को देनी थी जितने सूख बाटने थी वो सारे अब नहीं कर पाऊंगा मेरी मदूशाला बंद हो जाएगी मदूर स्वपनों की दुनिया अब खतम हो जाएगी कैसा मन ही मनव सुचने लगे क्या मैंने अपनी पविश्यवारी स्वयम कर दी थी सबसे मर्मवेधी प्रश्न था क्या शामा के भग्य में वैदव्य भी लिखा है यदि मैं नहीं रहूंगा तो शामा विद्वा हो जाएगी तो क्या शामा के जीवन में वैदव्य भी लिखा है इस सारी बाते उनको उनके मन में एक के बाद एक दोहराने लगी मरम वेधी यानि कि दिल को चुने वाला प्रश्ण सबसे ज्यादा दिल को चुने वाला प्रश्ण ग्या था कि अब मेरे बिना ही शामा को जीवन भुजाना पड़ेगा क्या उसे एक विद्वा के रूप में अपना जीवन बिताना पड़ेगा मुझे मरने से मुझे डर नहीं था मरने से मुझे डर नहीं था वो मुझे कठीन भी नहीं लगा मरना मुझे मेरे लिए कोई कठीन काम नहीं था कठीन लगा मरने से पहले जीना क्योंकि मरने के बाद तो आदमी चला जाता है संसात को छोड़कर फिर बाद में उसके पीछे क्या होता है, क्या नहीं, वह देखने वाला नहीं है, लेकिन जब पता चलता है कि अब हो मरने वाले हैं, तब से लेकर जब तक जिन्दा है तब तक, जो समय है, उसे काड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है, यह सोच कर कि अब मैं क्या करूँगा, मैं चला जाओंगा, मेरे पीछे, मेरे परिवार का क्या होगा, तो यह सारी चिन्ताएं लेकर को भी गेर लेती हैं, और इसलिए वह कहते हैं कि मरने से मैं नहीं डरता था, लेकिन मेरे लिए मुश्किल था, मरने से पहले जिना, पुरे आराम के अर्थ होंगे, टुशन छो पूरा आराम करने के लिए मुझे डॉक्टर मुखर जी ने कहा, तो इसका मत्तव है कि अपमें टुशन पर भी नहीं जा सकता, स्कूल से छुटी ले, स्कूल में भी नहीं जा सकता, ज्यादा लूँ तो बगेर तनखवा के लेने को तयार हूँ, फिर गर का खर्च कैसे चल सकते हैं, उनके भाई जो थे साले ग्राम, उनकी तनखवा भी ज्यादा नहीं थी, कम थी, तो वो अकेले, वैसे दो दोनों भाई मिलकर गर चला रहे थे, लेकिन जब मैं ही स्कूल नहीं जाओगा, टुशन पर नहीं जाओगा, तो मुझे तनखवा नहीं मिलेगी, फिर सा पड़ता है, तो बदली हो सकती है, तब वे एक पैसा भी घर बेजने की स्तिती में नहीं होँगे, जब उसकी बड़ी हो जाएगी, तो वहां जाकर उन्हें फिर से नया घर बसाना पड़ेगा, नया घर लेना पड़ेगा, यानि किराया देना पड़ेगा, फिर सारी चीज दॉक्र मुखर जी ने जो दवाईया बताई है, वो कहां से आएगी, किताबों से आमदनी अनियमित और अनिस्ची थे, किताबों तो किताबों विक्ते थे, इससे तो आमदनी नियमित रुप से नहीं आती, कभी विक्ती है, तो आती है, नहीं विक्ती तो नहीं आती, तो वो तो अनिस्ठी थे, कर्ज भी अदा करने को कम नहीं है, माते पर इतना कर्ज है कि हर बर मुझे कर्ज देना भी मुश्किल हो गया है और शामा ने मेरी बिमारी सुने तो कापूठी, लिकर्ट की बिमारी उने सुने तो कापूठी और फिर तुरंत संबल भी गई तुरंत अच्छी भी हो गई, फिर द्रड भी हो गई, जैसे उसने पलवर में अनुबव कर लिया कि उसका कापना में सहन नहीं कर सकूँगा उसने अनुबव कर लिया कि मैं अपने बिमारी आपने पती के सामने व्यक्ता नहीं करूँगा फिर इस खबर से मेरे माता पिता को तो लगवासा मार गया याने कि वह तो पुरी तरह टूट गई वह मांसिक रूप से बहुत चिंतित हो गई तो इस बिमारी के बारे में घर में आज तक किसी को पता नहीं था लेकिन दिन प्रती दिन उनकी बिमारी बढ़ती गई तो उनके गरवाले भी परिशान हो गए पिता जी देर्यवान व्यक्ति थे उन्होंने मुझसे कहा गबराओ नहीं हम गर बेजकर तुम्हारा इलाज करें पिता जी बड़े देर्यवान थे उन्होंने अमें बताया कि तुम गबराओ नहीं हम गर बेजकर तुम्हारा इलाज करवाए तुम चिंता मत करो इस तरह जब डॉक्टर मुखर जी ने उन्हें नुसका बताया थो उनका अपनाना लेखक के लिए बहुत ही मुश्किल हो गया था क्योंकि लेखक इस तरह अपने गर का खर्च कैसे निकाल पाते दवायों का खर्च कहां से उठाते फिर डॉक्टर ने आराम करने को कहा था तो आराम करेंगे तो फिर वह तुम तंत्वा कहां से राय से आमधनी नहीं होगी तो फिर इसारी चिंताय उन्हें खाये जा रहे थी इसलिए नेका कहते है कि मुझे मरने का डर नहीं था पर मरने से पहले जिनना इतना मुश्किल हो गया था कि मैं कभी नहीं उठ पाऊंगा कभी इससे नहीं इस वीमारी से नहीं निकल पाऊंगा किसा आप डर मन में बैट गया था मेरे लिए एक एक पल, एक एक खण काठना मुश्किल हो गया था फिर उनोने, शामा ने मेरी बिमारी सुनी तो काप उठी पर तुरंप संबल भी गई, द्रड भी हो गई जैसे उसने पल भर में हनुभव कर लिया कि उसका कापना में सहन नहीं कर सकोंगा पहले तो उनकी पत्ने ने उनकी बिमारी के बारे में सुना तो गबरा गई फिर मन ही मन वसोच कर खड़ी हो गई याने कि मन से मजबूत हो गई कि यदि मैं ही ऐसी कमजोर हो जाओगी तो वो मुझे देखकर और भी कमजोर हो जाए इसलिए उसने अपने आपको संबाल दिया और स्वस्त होकर मुझे सामने आ गई फिर इस खबर से मेरे माता पिता को तो लगवासा मात गया पिताजी धैर्यवान व्यक्ति थे तो उन्होंने मुझे से कहा कि गबराव नहीं हम गर बेजकर तुम्हारा इलाज करेंगे पिताची बड़े दिरजवान थी उन्होंने मुझे ठांडर्स दिया सालिग्राम और समर्थता की एक सांस लेकर रह गई निराशा सुचक सांच यह बात सुनकर सालिग्राम और निराश हो गए मैंने कुछ दिनो के लिए दुशन और स्कूल से चुटी लेली थोड़े दिनो के लिए मैंने दुशन और स्कूल से चुटी लेली किताबों की विक्री से कुछ रुपिये पड़े थे उनसे दवाय मंगाली और चार पाइपर लेट गया चार पाइपर लेट गयाने की खटी अपड़ी शामा की सेवा साकार हो गई और शामा ने मेरी पुरी तरसे मेरी सेवा की और साक्षात सेवा की मुर्तिके रूप में न जाने क्या बनकर मेरे जीवन में वह आई थी। रोक्टर ने निश्चिन्त होकर आराम लेने के लिए कहा था। यानि कि किसी भी प्रकार की कोई चिंटा करने लेनी ऐसा कहा था। जब बहुत कुछ करने को कह रहा था, तो चिंटा के लिए समय ही कहा था। बहुत कुछ करना था। तो कि चिंटा का समय ही कहा था चिंटा करने का। अग तो चिंटा ही चिंटा जब पहले में काम में वेस्त रहता था तब पुरा मन मेरा काम में लगा रहता था। जिसके कारण कोई भी चिंटा करने का मुझे वक्त ही नहीं मिलता था। लेकिन आज मेरे पास कोई काम नहीं है, तब पूरा दिन चिन्ता ही चिन्ता मन पर लगी रहती है, विसेस चिन्ता भी मुझे सीर पर चड़े कर्ज की थी, सबसे विसेस, क्योंकि जो इजद्दार व्यक्ति होते हैं, उनकी आर्थिक स्थिती सही नहीं होती, लेकिन किसी से भ लेकिन अब तो लेखको वह भी नहीं दे पाएंगे, लोग उनके बारे में क्या सोचेंगे प्रतिष्ठा, उनकी आज तक जो प्रतिष्ठा थी, वो प्रतिष्ठा पर कलग लग जाएगा, जबबा लग जाएगा, ऐसा वो सूच रहे थी, कि सबसी ज्यादा चिन्दा सर प चिन्ता भी मुझे सीर पर चड़े कर्ज की थी, मेरा इलाज हो या नहो, पर कर्ज की किस्ते तो जाने ही चाहिए, और मैने जिसको जितना देने के लिए वादा किया है, उतना देना ही पड़ेगा, उसकी नियमित अदाएगी के साथ में साख जूड़ी है, अदाएगी या उसका जाना मेरे मरने से पहले ही मेरी मौत होगी, यदि मेरी प्रतिष्ठा चली गए, जो मैने चितने पैसे ही हर मैने देने का वादा किया है, वो नहीं दे पाया, तो मेरी प्रतिष्ठा चली जाएगी, और मेरी प्रतिष्ठा जाने का मतलब है, मेरी मौत से पहले ही मौत प्रतिष्टी त्व्यक्तियों को अपनी इज़त की अपनी प्रतिष्टा की भारी चिंता होती है। इसलिए वह सोचते हैं कि मेरी दवाद आये या ना आये। पर नियमित रूप से कर्ज तो जाना ही चाहिए। इतने में जितने शब्दातों वभुण पेंदे देखरें। दवाद दवादने बादा। आपको भी इतना है। दवाद डवाद दवादने आये। बेला बातनी, बेला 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 याने कि जिसका पत्ली मर्चाता है उसके बार उसकी पत्ली को वैद्धव्य जीवन जेना पड़ता है मर्मवेटी दिल को छुडे वाला मर्मवेटी दिल को छुडे वाला विलको छुडे लाला थाने को छुडे वीटन संख्वार वेटन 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 उसांस, निराशा सुच्च पसांस उसांस निराशा सुच्च सांस हुदाइगी, पसा चुचाना हुदाइगी पसी चुचाना उसांस पसांस भी क्लिवलोग में भी क्लिवलोगन में झाल झाल आज की विडियो में हमने देखा कि लेखा को डॉक्टर के यहां जाना पड़ा पाब कि लेखा जाना पड़ा तो अपनी पत्नी ने उनकी पत्नी पुरा आराम करने को कहा और कपटी क यानि कि उप्षय के अजा है अजल्ते प्रती दिन उनका गौटा बढ़ रहा है तो पुरा आराम करना है जिन्ता मुटत रहना है और फिर उन्होंने जो भी दवाया दी लेने के लिए कहा था वह भी भारे कर्च वाली आने की महिंगी महिंगी थी ये सारी बाते उनके लिए बहुत ही कठिल हो गई फिर पुरा उनके पिताजी ने उन्हें डांडस बंदवाया कि बेटा हम तुम्हारा उपचार करेंगे तुम चिंता मत करो हम घर बेजकर तुम्हारा उपचार करवाएंगे तो इस तर उनकी बीमारी जानने के बाद गरवालो की और उनकी सिती कैसी हो गई इसके बारे में आज हम दे देखा आगे का पाट और कहानी हम अगले वीडियो में देखेंगे तो आज तक हमने जहां जो कुछ भी देखा है वहां तक आपको 5-6 प्रश्ण हेतु लक्सी उत्तर दे सके यानि कि एक डो सब्दों में या बात्यों में उत्तर दे सके ऐसे कि अृह झालि नहें prophets ले डे कि लिए